क्या आप जानते हैं कि इशान खटर बचपन में 17 घरों में रहे हैं? जी हाँ आपने सही सुना हम सभी जानते हैं कि इशान खटर ने अपनी जब्यो फिल्म के साथ ही बॉलिवुड इंडास्ट्री में अपने लिए खास जगा बना ली है अभी से ही उनकी काफी अच्छी खासी फैन फॉलोविंग हो चुकी हैं लेकिन इशान खटर के लिए बॉलिवुड और स्टार्डम की ये जोर्नी सिंपल नहीं थी इशान खटर ने हाल ही नेक पॉड का शो के दौरान रिवील किया कि उनका बच्छपन काफी मुश्कल था अपने बयान में इशान ने बताया कि बढ़ते हुए उन्होंने लगभग सत्रा घरों में अपना बच्छपन गुजारा है इशान कहते हैं कि उनकी मा निलमा आजिम उस वक्ट एक सिंगल मदर थी इसलिए उन्हें काफी बार अपना घर बदलना पड़ता था इशान बताते हैं कि वो महस सोला साल के थे जब उन्होंने अपना सत्रवा घर बदला और अब वो साथ साल से उस घर में रह रहे हैं इशान ने अपनी प्रॉब्लम शेर करते हुए कहा कि उनकी ममी को सिंगल मदर होते हुए काफी स्ट्रगल करना पड़ता था वो एक ही साथ भेट सारे टेलविजन शोज करती थी ताकि वो कुछ पैसे कमा सके इनफार्ट इशान खटर ने भी बड़े ही यंग एज से परफॉर्म करना शुरू कर दिया था ताकि उन्हें किसी पर डिपेंडेंट ना रहना पड़े जब इशान से अपने भाई शाहित कपूर के साथ कमपारिजन के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये उनका कंसर्न कभी नहीं रहा है इशान ने कहा अक्टिंग मेरा पैशन है मैं काफी यंग एज से अक्टर बनना चाहता था और मैं जानता हूँ कि हर इंसान की अपनी खुद की जौर्नी होती है मुझे अपने फैमली से कभी प्रेशराइज नहीं होना पड़ा बल्कि मैं हमेशा उनसे इंस्पायर हुआ हूँ वेल इशान घटर ने ये साबिक कर दिया है कि हर बॉलिवूड आक्टर या स्टार किट की जौर्नी आसान नहीं होती आपको क्या लगता है कमेंट कीजिए और ऐसी ही खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल